Very good morning students. आज हम स्टडी करेंगे क्लास ट्वेल्थ में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में। हमने तंत्रिका तंत्र पढ़ा था और उसमें सबसे पहले देखा था कि मनुष्य के अंदर तंत्रिका तंत्र होता है, वह तीन प्रकार का होता है। वैसे हमने दो प्रकार का पढ़ा था। पहला आपने देखा था वह कौन सा देखा था, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, और दूसरा परिधीय तंत्रिका तंत्र। और परिधीय तंत्रिका तंत्र होता है उसके दो भाग होते हैं, एक कायिक तंत्रिका तंत्र और दूसरा होता है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। कायिक तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क से मेरुदंड से निकलने वाली तंत्रिकाएं शामिल होती हैं, जिसके अंतर्गत आपको ध्यान रखना है कि अनैच्छिक अंगों की ओर जाने वाली जो तंत्रिकाएं होगी वो मिलकर के परिधीय तंत्रिका तंत्र में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का निर्माण करेंगे। जबकि आपको ध्यान रखना है कि जो ऐच्छिक अंग होते हैं या ऐच्छिक क्रियाएं होती हैं उनसे संबंधित जो तंत्रिकाएं होती हैं वो मिलकर के कायिक तंत्रिका तंत्र का निर्माण करते हैं। अब हम आज पढ़ेंगे वह स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में देखेंगे। और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र होता है वो किस प्रकार से बना होता है, इसकी खोज किसने की थी। तो सबसे पहले आप ध्यान देंगे तो इसकी खोज है वो एक वैज्ञानिक थे लैंगले, इन्होंने सबसे पहले स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में खोज की थी। तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में सबसे पहले खोज की थी वह लैंगले ने की थी। यह जो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है पेरिफेरल नर्व सिस्टम का भाग है, परिधीय तंत्रिका तंत्र का भाग है। तो ये आपको ध्यान रखना है, आंतरिक अंगों के बीच में उपस्थित परिधीय तंत्रिका तंत्र का भाग है। किसका भाग है तो आप क्या ध्यान देंगे, परिधीय तंत्रिका तंत्र का भाग है। और यह तंत्रिका तंत्र होता है वह आपको ध्यान रखना है गुच्छिकाओं या गैंगलिया, गुच्छिकाओं से मिलकर के बना होता है। और गैंगलिया के अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है इसमें तंत्रिकाओं का जाल उपस्थित होता है। तो इस प्रकार से आप ध्यान देंगे तंत्रिकाएं एवं गैंगलिया या गुच्छिकाएं होती हैं, ये मिलकर के परिधीय तंत्रिका तंत्र का निर्माण करती हैं। उस परिधीय तंत्रिका तंत्र को हम क्या कहते हैं, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कहा जाता है। तो आप ध्यान देंगे स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की खोज लैंगले द्वारा की गई थी। यह परिधीय तंत्रिका तंत्र का भाग है जो गुच्छिकाओं एवं तंत्रिकाओं के जाल से मिलकर बना होता है। यानी गुच्छिकाएं और तंत्रिकाओं के जाल मिलकर के और किसका निर्माण करेंगे, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का निर्माण करते हैं। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र होता है यह आपको ध्यान रखना अनैच्छिक क्रियाओं से संबंधित होता है। यानी इनके अंदर पेशियां होती हैं वो किस प्रकार की होगी, स्मूथ पेशियां होती हैं, चिकनी पेशियां होती हैं, उनकी क्रियाविधि को नियंत्रित करती हैं। यानी अनैच्छिक पेशियाँ या जो चिकनी पेशियाँ होती हैं उन चिकनी पेशियाँ होगी उनके नियंत्रण से संबंधित यह कार्य करता है। और अनैच्छिक पेशियाँ होगी उनका नियंत्रण करने का कार्य है वो किस तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है। जैसे कि हृदय है या श्वसन क्रियाविधि है, उनसे संबंधित पेशियाँ होती हैं, उन पेशियों के नियंत्रण से संबंधित कार्य करता है। और इसके नियंत्रण के केंद्र मुख्य रूप से आपको ध्यान रखना है किसमें उपस्थित होते हैं, मेडुला ऑब्लांगेटा एवं हाइपोथैलेमस में उपस्थित होते हैं। तो इसके मुख्य केंद्र होते हैं वो मेडुला ऑब्लांगेटा एवं आपको ध्यान रखना हाइपोथैलेमस में उपस्थित होते हैं। तो इनके केंद्र होंगे मेडुला ऑब्लांगेटा एवं आपको ध्यान रखना हाइपोथैलेमस होता है उसके अंदर उपस्थित होते हैं। तो हाइपोथैलेमस एवं माई मेडुला ऑब्लांगेटा होता है उसके अंदर ही इसके मुख्य रूप से केंद्र उपस्थित होते हैं। तो इसके मुख्य रूप से केंद्र उपस्थित होते हैं वो मेडुला ऑब्लांगेटा और हाइपोथैलेमस में उपस्थित होते हैं। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र होता है, यह दो प्रकार का होता है। एक आपको ध्यान रखना अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और दूसरा कौन सा ध्यान रखना आपको परानुकंपी तंत्रिका तंत्र ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से जो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है उसको कितने भागों में बांटा गया, दो भागों में बांटा गया। पहला आप ध्यान देंगे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और दूसरा परानुकंपी। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है, यह तंत्रिका तंत्र एक्टिव होता है वह मुख्य रूप से स्ट्रेसफुल कंडीशन के अंदर होता है, यानी तनावपूर्ण परिस्थितियां होती हैं, स्ट्रेसफुल कंडीशंस होती हैं, उस स्ट्रेसफुल कंडीशन होगी उसके अंदर आपको ध्यान रखना है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र एक्टिवली कार्य करता है या उत्तेजित अवस्था में कार्य करता है। तो उत्तेजित अवस्था में कार्य करता है या स्ट्रेसफुल कंडीशन होती है उस समय कौन सा तंत्र काम करेगा, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कार्य करता है। और अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा यह स्ट्रेसफुल कंडीशन, फियर और फ्लाइट जैसी कंडीशंस होती है, उस कंडीशंस के अंदर हमारे शरीर को उस परिस्थितियों के विरुद्ध कार्य करने के लिए कार्य करता है, ये हमें ध्यान रखना है। जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है इसका विरोधाभासी कार्य करता है, यानी इसके विपरीत कार्य करता है। यह आपको ध्यान रखना है कि जब नॉर्मल कंडीशंस होती हैं यानी डाइजेस्टिव एवं रेस्ट कंडीशन होती हैं, डाइजेस्टिव और रेस्ट कंडीशन के अंदर यह एक्टिवली कार्य करता है। और यह परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा वह अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा जो उत्तेजित अवस्था होती है उसको पुनः सामान्य अवस्था में लाने का कार्य करता है। तो उत्तेजित अवस्था है, उन उत्तेजित अवस्थाओं को पुनः सामान्य अवस्था में लाने का कार्य है वह परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से दो प्रकार के तंत्र मिलकर के और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का निर्माण करते हैं। अब हम समझते हैं कि इनमें मुख्य रूप से डिफरेंस क्या होता है। ये सवाल आपको पूछा जा सकता है, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं, तो आप ध्यान देंगे कि यह परिधीय तंत्रिका तंत्र का भाग है जो आंतरिक अंगों के मध्य उपस्थित होता है एवं गुच्छिकाओं एवं तंत्रिकाओं से मिलकर के बना होता है, तो उसे हम स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कहते हैं। इस यह तंत्रिका तंत्र अनैच्छिक पेशियों पर नियंत्रण करता है। इसके नियंत्रण के केंद्र मेडुला ऑब्लांगेटा एवं हाइपोथैलेमस में उपस्थित होते हैं। यह दो प्रकार का होता है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र उत्तेजित अवस्था में कार्य करता है और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र रेस्ट और डाइजेस्टिव कंडीशंस के अंदर कार्य करता है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है, यह तंत्रिका तंत्र होगा, इसके द्वारा जो उत्तेजित अवस्था होती है उसको सामान्य अवस्था में लाने का कार्य है वह परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है। अब हम समझते हैं सबसे पहले कि उत्तेजित अवस्था में कौन कौन सी कार्य है वो आपको ध्यान रखना अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किए जाते हैं। तो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा, यह हृदय स्पंदन को बढ़ाता है, यह हृदय स्पंदन को क्या करेगा, बढ़ाता है। तो इस प्रकार से अनुकंपी तंत्रिका तंत्र हृदय स्पंदन को बढ़ाता है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र हृदय स्पंदन को बढ़ाता है, उसकी एक्टिविटी को इंक्रीज करता है, हृदय स्पंदन की दर को बढ़ाता है, हृदय की धड़कन बढ़ जाती है। जब क्रोध की अवस्था होती है, डर की अवस्था होती है, उस समय हमारे हृदय की धड़कन बढ़ जाती है। वो कार्य किसके द्वारा किया जाता है? अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है। जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है, यह हृदय स्पंदन को घटाता है, हृदय स्पंदन की दर को कम करता है, हृदय स्पंदन दर को कम करता है। तो हृदय स्पंदन की दर को कम करता है वो कौन सा भाग करता है? तो आप ध्यान देंगे परानुकंपी तंत्रिका तंत्र या पैरासिम्पैथेटिक नर्व सिस्टम होता है, यह करता है। जबकि अनुकंपी हृदय स्पंदन को बढ़ाता है। एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को देखो, fear, fight and flight, three F ग्रंथि किसे कहते हैं? एड्रिनल ग्रंथि को। फोर एस ग्रंथि किसे कहते हैं? एड्रिनल ग्रंथि को। जैसे स्ट्रेस, शुगर, साल्ट और सेक्स, इन सभी में आपको ध्यान का कार्य करती है वह एड्रिनल ग्रंथि करती है। और एड्रिनल ग्रंथि है वह एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को अनुकंपी तंत्रिका तंत्र बढ़ाता है। तो ये आप ध्यान देंगे, एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को बढ़ाता है, स्राव को बढ़ाता है। तो यह एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को बढ़ाता है, वह कौन सा तंत्रिका तंत्र बढ़ाता है? तो आप ध्यान देंगे अनुकंपी तंत्रिका। जबकि यह आपको ध्यान रखना है परानुकंपी तंत्रिका तंत्र एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को घटाता है। तो एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को घटाने का कार्य करता है वो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है, जबकि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है यह एड्रिनल ग्रंथि के स्राव को बढ़ाता है, इंक्रीज करता है। अब उसके बाद में ध्यान दीजिए, आंखों की जो आइरिस होती है उस आइरिस की पेशियों के द्वारा पुतली को फैलाने या संकुचित करने का कार्य करता है। और क्रोधित अवस्था में हमारी पुतलियां फैल जाती हैं, आंखें फट जाती हैं, आंखों की पुतलियां बढ़ जाती हैं। तो इस प्रकार से आप ध्यान देंगे ये पुतली को क्या करता है, फैलाता है। तो इस प्रकार से पुतली को फैलाता है, आंखों की पुतली को फैलाने का कार्य करता है वो कौन सा भाग करता है? तो आप ध्यान देंगे यह अनुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है। जबकि पुतली को संकुचित करता है, सिकोड़ता है, संकुचित करता है वो कौन सा भाग करता है? तो आप ध्यान देंगे आंखों की पुतली को संकुचित करता है वह परानुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है, जबकि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा ये पुतली को फैलाता है। लैक्राइमल ग्रंथि के स्राव को और अश्रु के स्राव को, लैक्राइमल ग्रंथि द्वारा अश्रु का स्रावण किया जाता है, अश्रु स्रावण की क्रियाविधि होती है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र बढ़ाता है। तो ये लैक्राइमल ग्रंथि के स्राव को क्या करेगा, बढ़ाता है। तो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा यह लैक्राइमल ग्रंथि के स्राव को बढ़ाने का कार्य करता है, जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है यह लैक्राइमल ग्रंथि के स्राव को घटाता है, कम करने का कार्य करता है। तो घटाने का कार्य करेगा वह परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, जबकि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र लैक्राइमल ग्रंथि के स्राव को बढ़ाता है। फिर उसके बाद में एरेक्टर पिलाई पेशियां, ये एरेक्टर पिलाई पेशियां होती हैं वह हमारी त्वचा में उपस्थित रोम होते हैं, उन रोम से जुड़ी हुई रहती हैं। और जब क्रोधित अवस्था होती है उस समय रोम बाल खड़े हो जाते हैं। वो किसके कारण से होता है? क्योंकि इरेक्टर पिलाई पेशियों में संकुचन होता है। तो इरेक्टर पिलाई पेशियों में संकुचन होने के कारण से जो है बाल वो खड़े हो जाते हैं। इस प्रकार की परिस्थिति आपको ध्यान रखनी है। तो इरेक्टर पिलाई पेशियाँ किससे जुड़ी होती हैं? बालों से जुड़ी होती हैं। तो इरेक्टर पिलाई पेशियाँ होगी उसमें ये संकुचन करता है, इसमें ये क्या करेगा? संकुचन। और संकुचन करने के फलस्वरूप जो बाल है वो खड़े हो जाते हैं। तो इस प्रकार से बाल खड़े हो जाते हैं। यह परिस्थिति आपको ध्यान रखनी है। तो यह जो इरेक्टर पिलाई पेशियां उनको संकुचित करता है, यानी उसको सिकोड़ता है, जिससे आपको ध्यान रखना है बाल खड़े हो जाते हैं। तो इस प्रकार से इस संकुचन को प्रेरित करता है। तो ये इरेक्टर पिलाई पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है, संकुचन को प्रेरित करता है। तो यह आपको ध्यान रखना है, इरेक्टर पिलाई पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है। यह इरेक्टर पिलाई पेशियों को शिथिलित करता है। तो इस प्रकार से शिथिलित करने का कार्य करता है वह कौन करता है? परानुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है। जबकि संकुचित करने का कार्य करता है वह कौन करता है? इरेक्टर पिलाई पेशियों को तो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है। फिर उसके बाद में स्वेद ग्रंथियों के स्राव को, और स्वेद ग्रंथियों के द्वारा पसीने का स्रावण किया जाता है। और जब क्रोधित अवस्था होती है, उत्तेजित अवस्था होती है, उसमें पसीने का स्रावण बढ़ जाता है। तो पसीना स्रावण बढ़ जाता है, यानी पसीने का स्रावण बढ़ जाता है, पसीने का स्रावण बढ़ जाता है, स्रावण बढ़ जाता है, यानी स्वेद ग्रंथियों के स्राव बढ़ जाता है या पसीने का स्राव बढ़ जाता है। यहाँ पर आप ध्यान देंगे पसीने के स्राव को कम करता है, पसीने के स्राव को यह क्या करता है? स्राव को कम करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पसीने के स्राव को कम करने का कार्य करता है। तो यह आपको ध्यान रखना है परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के बारे में। अब ध्यान दीजिए रुधिर वाहिनियाँ, यह रुधिर वाहिनियाँ में आप ध्यान देंगे तो रुधिर वाहिनियों को ये क्या करता है? तो आप ध्यान देंगे रुधिर वाहिनियों को यह संकुचित करता है। रुधिर वाहिनियों को ये क्या करेगा? संकुचित करेगा, सिकोड़ेगा। और संकुचित करने से ब्लड प्रेशर होता है, रक्तचाप होता है, वो बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से यह रुधिर वाहिनियों को संकुचित करता है, जिसके कारण से रुधिर दाब है वो क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से आप ध्यान देंगे बढ़ जाता है। परंतु आप ध्यान दीजिए मस्तिष्क की या ऐच्छिक पेशियां की, मस्तिष्क की या जो रेखित पेशियां होती हैं, मस्तिष्क वृक्क एवं रेखित पेशियां, रेखित पेशियां, हृदय, मस्तिष्क, हृदय एवं जो रेखित पेशियां होती हैं उनको यह फैलाता है, पेशियों को फैलाता है। तो आप ध्यान देंगे यह आपको क्या ध्यान रखना है कि अन्य पेशियों को तो क्या करता है यह रुधिर वाहिनियों को, उससे संकुचित करता है, जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। पर मस्तिष्क, हृदय एवं रेखित पेशियों में जाने वाली रुधिर वाहिनियाँ होती हैं, उनको यह फैलाता है, जिसके कारण से मस्तिष्क में, हृदय में और रेखित पेशियों में रुधिर के स्राव बढ़ जाता है, रुधिर की मात्रा बढ़ जाती है। रुधिर, जबकि आप ध्यान देंगे तो रुधिर वाहिनियों को संकुचित करता है, जिससे रुधिर दाब बढ़ता है। तो यह रुधिर वाहिनियों को अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के बारे में ध्यान रखना है। परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है सभी रुधिर वाहिनियों को फैलाता है, सभी रुधिर वाहिनियों को फैलाता है। तो ये सभी रुधिर वाहिनियों को फैलाता है, जिससे रक्तचाप होता है वह घट जाता है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। तो ये सभी रुधिर वाहिनियों को फैलाता है, जिससे ब्लड प्रेशर होता है, रक्तचाप होता है वह घट जाता है, जिससे ब्लड प्रेशर होगा वह घट जाता है, कम हो जाता है। तो ब्लड प्रेशर को कम करने का कार्य परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है। फिर उसके बाद में रक्त में शर्करा का स्तर होगा, यह आपको ध्यान रखना है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा वो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को बढ़ाता है, शर्करा के स्तर को बढ़ाता है। जबकि आप ध्यान देंगे परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है यह ब्लड में शर्करा की मात्रा या को घटाता है, कम करने का कार्य करता है। तो यह आपको ध्यान रखना रक्त में शर्करा स्तर। मूत्राशय को आप ध्यान देंगे, यह आपको ध्यान रखना सिकोड़ता है। तो इस प्रकार से मूत्राशय को सिकोड़ता है, वो कौन सा भाग, सॉरी मूत्राशय को आपको ध्यान रखना है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा यह मूत्राशय को फैलाता है। तो मूत्राशय को फैलाने का कार्य करता है वह कौन सा भाग करता है, तो आप ध्यान देंगे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र करता है। जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है मूत्राशय को सिकोड़ता है। तो इस प्रकार से सिकोड़ता है जिससे मूत्र उत्सर्जन की क्रियाविधि संपन्न होती है, तो ये सिकोड़ता है। जबकि आपको ध्यान रखना है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है ये फैलाता है। फिर उसके बाद में अगला, अब देखो ये सारे हमने लिखे हैं वो पाचन से संबंधित है, पाचन की क्रियाविधि को यह जो है वो घटाएगा, जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र बढ़ाएगा। तो लार ग्रंथियों के स्राव को कम करता है। ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, लार ग्रंथियों के स्राव को कम करता है, जबकि परानुकंपी तंत्रिका तंत्र होता है लार ग्रंथियों के स्राव को बढ़ाता है। तो लार ग्रंथियों के स्राव को बढ़ाने का कार्य है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो आप ध्यान देंगे कि लार ग्रंथियों के स्राव को बढ़ाने का कार्य है वो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है, जबकि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र लार ग्रंथियों के स्राव को कम करता है। अब देखो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है वो आहारनाल के कर्माकुंचन को कर्माकुंचन को घटाता है, आहारनाल के कर्माकुंचन को घटाता है। तो आहारनाल के कर्माकुंचन को घटाता है वो कौन सा भाग करता है, तो आप ध्यान देंगे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। जबकि यह आहारनाल के कर्माकुंचन को बढ़ाता है, तो आहारनाल के कर्माकुंचन को बढ़ाता है। कर्माकुंचन को बढ़ाएंगे जिससे आहारनाल में भोजन आगे की ओर बढ़ेगा और पाचन की क्रियाविधि बढ़ती है। तो इस प्रकार से यह आपको ध्यान रखना आहारनाल के कर्माकुंचन को बढ़ाता है, जबकि आपको ध्यान रखना है अनुकंपी तंत्रिका आहारनाल के कर्माकुंचन को घटाता है। क्लियर हो गया। अब उसके बाद में अगला पाचन ग्रंथियों और पाचक ग्रंथियों के स्राव को यह कम करता है, पाचक ग्रंथियों के स्राव को कम करता है।
के स्राव को कम करता है। तो पाचन ग्रंथियों के स्राव को कम करता है वो कौन सा भाग करता है? तो आप ध्यान देंगे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, जबकि यह पाचक ग्रंथियों के स्राव को बढ़ाता है। यह पाचक ग्रंथियों के स्राव को बढ़ाता है। इन पाचक ग्रंथियों द्वारा विभिन्न हार्मोन और एंजाइम स्रावित होते हैं, उनके स्राव को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से पाचक ग्रंथियों के स्राव को यह क्या करता है, विभिन्न एंजाइमों के स्राव को बढ़ाता है। तो यह हमें ध्यान रखना है। अगला गुद्दा अवरोधनी, गुद्दा अवरोधनी या स्पिंक्टर होता है, इसको यह आपको ध्यान रखना है क्या करता है, संकुचित करता है। यह संकुचित करता है, यह हमें ध्यान रखना है। तो ये गुद्दा अवरोधनी होगी, उस अवरोधनी को संकुचित करता है, मलस्राव को रोकता है, उत्सर्जन को रोकता है। जबकि आपको ध्यान रखना है यह जो गुद्दा अवरोधनी है उसको फैलाने का कार्य करता है, तो ये फैलाता है, जबकि आपको ध्यान रखना है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र संकुचित करता है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र होगा उसके द्वारा दो प्रकार के हार्मोन का स्रावण किया जाता है, एसिटाइल कोलिन एवं सिम्फेथिन। एसिटाइल कोलिन, एसिटाइल कोलिन एवं आपको ध्यान रखना है सिम्फेथिन, दोनों का स्रावण किया जाता है। जबकि जो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र उसके द्वारा केवल एसिटाइल कोलिन का स्रावण किया जाता है। तो इस प्रकार से एसिटाइल कोलिन का स्रावण है वह इनके द्वारा किया जाता है। तो यह इस प्रकार से आपको डिफरेंस ध्यान रखना है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में कौन-कौन से मुख्य अंतर होते हैं। तो इस प्रकार से आपका ये तंत्रिका तंत्र जो कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है वह आपका कंप्लीट होता है। तो यहाँ तक स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कंप्लीट हो गया। अगली क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे वह प्रतिवर्ती क्रिया से संबंधित क्रियाविधि है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.